आपने कई बार देखा होगा कि हमारा bobin का जो thread है वो loose आता है, जिसकी वजह से हमारी ऊपर की जो silai है वो ख़राब आती है। तो आ, हमें पता नहीं रहता कि ये किस वजह से हो रहा है, तो हम काफ़ी ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं कि क्यों सॉल्व नहीं हो रही है प्रॉब्लम। तो फ्रेंड्स, इसका सॉल्यूशन सिर्फ आ, दो मिनट का ही काम होता है कि नीचे का thread तभी वो loose आएगा जब हमारा ये जो bobin का आ, ये स्क्रू है वो loose होगा। ये जो हमारा thread है वो काफ़ी loose निकलेगा, जिसकी वजह से हमारा ये जो ऊपर का silai होगा वो ख़राब आएगा। ख़राब मीन्स के loose आएगा। तो हमें सिर्फ क्या करना है कि हमारा जितना ये जो thread जितना लूजिंग से निकल रहा है उतना ही लूजिंग से हमारा ये thread यहाँ से निकलना चाहिए। तो हमें इसके लिए क्या करना है, ये जो स्क्रू है वो जैसा भी हमें चाहिए, या फिर ज़्यादा टाइट आ रहा है तो इस स्क्रू को loose करना है, और काफ़ी loose आ रहा है तो ये स्क्रू को हमें टाइट कर देना है। बस इतना करने पर ही हमारा ये जो silai है वो परफेक्ट देगा। तो यही एक सेटिंग रहता है जब नीचे का thread loose आता है तो। और मैंने आगे भी वीडियो बनाया हुआ है, जब भी हमारे मशीन का टेंशन है वो प्रॉपर तरीके से thread को नहीं आ, देता होगा तब भी प्रॉब्लम आ सकता है। तो आपको अगर उसके बारे में भी जानना है कि वो क्या प्रॉब्लम होती है तो आप मेरे मैंने डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक डाल दिया है, तो आप वहाँ पर जाके भी देख सकते हैं। और मैं ये सब मशीन रिलेटेड जो भी वीडियो होते हैं वो मैं machine learning वीडियो करके डालती हूँ, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर वो चेक करके आप वहाँ पे देख सकते हैं। और आई बटन पे भी आपको मिल जाएगा कि टेंशन अगर ठीक से नहीं फिट है तो भी हमारा जो silai है वो ख़राब आ सकता है। तो देखिए मेरे वीडियो को और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।